इन्होंने कहा था कि परतेक सांसर्थ दो दो गाउं को गोद लेने का काम करें इन्होंने महंगाई की बात कि इन्होंने कहा था प्लाइन रोकेंगे इन्होंने कहा था कि बिहार को विशेस राज का दर्जा देंगे इन्होंने कहा था बिहार को विशेस पैकेज देंगे आपक कितने लाख करोड दे दूं तो हमें लगता है नमस्कार मैं मनीश और आप देख रहे हैं एक न्यूस 24 हमारे साथ मौझूद है आरजडी के प्रधान महासचीफ सहविधायक रनविजय साहु जी रनविजय जी प्रेस कॉंफरेंस के माध्यम से जदियू के राष्टिय अध्य दूं यो की आए कि मांंग करेंगे क्या कहेंगे अब बहारतय जनता पार्टि जो भारत जलाओ पार्टि और आहार श्यूंथ तक जो इन्होंने राजनीत किया थारमी कुनमार्द हिंदू मुसलिम लह पाकिस्तान मन्धिल महजीद तो हमें लगता है कि भारत की राजनिती आज जिस प्रकार से मानिय तेशी परसाद जादव जी ने बिहार में मुद्दो पर बात की, बिहार को आगे ले जाने की बात की, आज रुजगार की बात की, तो हमें लगता है कि भारते जनता पार्टी और बीजेपी के निताओं ने जो देश के लोगों से जो वादा किया जो नौजवानों से वादा किया था, जो किसानों से वादा किया था, उन्होंने कहा था, कि परतेक सांसर दो दो गाउं को गोद लेने का काम करेंगे, उन्होंने महंगाई की बात की थी, उन्होंने कहा था, पलाइन रोकेंगे, उन्होंने कहा था, कि बिहार को विशेस रा कितने लाख करोड दे दूं तो हमें लगता है कि बिहार का नौजमान बिहार का किसान विहार का मजदूर तमाम लोग भारती जनता पाटी से नाराज है आखिर किन मुद्दों पर जनता के बीच जाएंगे आज सिर्फ मोधी जी के नाम पर जाएंगे आज मुद्दा है महांगाई का मुद्दे पर भारती जनता पाटी नहीं आज भारती जनता पाटी मंदिल के मुद्दे पर चुनाव लगना चाहती है हिंदू मुस्लिम के मुद्दे पर चुनाव लगना चाहती है लेकिन हमें लगता है कि करनाटे के महान जनता ने जिस प्र जुम्लेवाज भारते जन्ता पार्टी के तमाम नेता हम बात कर ले मनीपूर का हम बात कर ले हर्याना का जिस प्रकार से मनीपूर में जिस महिला को जिस माता को जिस वहन को हम कभी पूजा करते हैं सीता करूप में कहीं दुरगा के रूप में कहीं काली के रूप में और उनक में और ब्यानवाजी में आगे हैं जनता सब देखती है 24 बहुत नजदिक है जनता जवाब देगी इनको सम्राठ चौधरी का बियान आया उन्होंने लालू प्रसाद यादब पर हमला करते हुए कहा कि बिहार में ऐसी स्थिति आ गई है कि अपराधी को भी अब बिये चाहिए जो है छाता लेकर के मंदीर में दर् practitioners कर का ? क्या रहे हैं समराठ चौधरी जी निजर्स देख्वाटि जी अपको सर्म आणी चाहिए कि आप फिका साथन है आपइक के मुख मंद्रिय था कि रहरे कि जा यहाना की बात कर लें मनिपूर के बात कर कर लें चाहें हम उत्तर प्रदेश की बात कर लें चाहें हम मद्प्रदेश की बात कर लें आप अपने स्टेट में देखिए कि घ्राफ अप्रादिक गड़ाप आपके स्टेट में कितना है और बिहार की बात तो निश्चित रूप से अगर यह राज में कानून का एकवाल है कानून का राज है वानिया नितिश कुमार जी लगातार अपने ब्यानों में बोलते हैं यह सरकार निकिसी को फसाती है निकिसी को बचा अप्राद अगर हुए है तो पकले जाते हैं अप्राद करके कोई बचने सकता यह हमारे सरकार का प्राथमिक्ता है और लगातार इस दिसा में मानिया नितिश कुमार जी मानिया मखमंती तेस्वी जी लगातार काम कर रहा है अटल पार्क को कोकनेट पार्क नाम जब तेज परतापी आदब के द्वारा दिया गया तो भाजपा के लोग कह रहे हैं कि यह तो मदारी है यह कुछ भी कर सकते हैं क्या कि देखिए भाजपा के लोग के पास आप कुछ बोलने के लिए हैं नहीं अब इतने बेरुजगार हो गया है पूरी तरह से फ्रेस्टेशन में है घबराठ में हैं बौकला अब सक्ता इंके हातों से निकलने वाले और हमें लगता है मैंनिय मंत्री है तो आपने सुना यह आ और जेडी के प्रधान महा सचीव सभ विधायक रनविजय साहू जीनों ने सीधे तोर पे कहा कि भाजपा के पास ना मुद्दा है ना कोई आजेंडा है वो सिर्फ मोधी के चेहरे पे चुनाओ लड़ना चाहती है लेकिन देश की जनता और बिहार की जनता जानती है कि के तमाम अपडेट के लिए देखते रहें एक निज़्टिफॉर कैमरा में रंजीत के साथ मैं मनीज पटना है